वेलकम बेक टू मैं चैनल, कैसे आप सब लोग मैं बिल्कुल ठीक हूँ और आज मैं बनाने वाली हूँ यकनी प्लाव गोश का तो चलो उसकी रेसिपी मैं आप लोगों की साथ में शेर करने वाली हूँ तो हम लोग बनाते हैं यकनी प्लाव के लिए आदा किलो गोश लिए हूँ इसको दो के मैंने छन्णी में दाल दी हूँ और यह मैने चावल एक गिलास ली हूँ पानी का गिलास जो होता है और यह अदरक लसुन का पेस्ट यह मैने इसको पीस ली हूँ मिक्सर में तोड़ा सा पानी दाल के और ये टमाटर मैंने दो मीडियम साइज के कट कर ली हूँ और ये पियाज दो मीडियम साइज की और ये जो खड़ा मसाला है इसमें 2-3 डंडी दाल चीनी एक बड़ी लाय ची 2-3 लॉंग 3-4 काली मेरी और ये मैंने ली हूँ एक चमच नमक थोड़े से ये मटर और एक से देड़ चमच जीरा तो अभी हम लोग मनाना स्टार्ट करेंगे तो ये मैंने गैस पे कूकर रग दी हूँ और इसमें मैंने डाली हूँ दाई चमच तेल यह आप देख सकते हैं और ये तेल गरम होगा उसके बाद में हम लोग इसमें पियास दालेंगे तो ये देखिए तेल हो गया है हमारा गरम तो अब मैं इसमें डालूँगी पियास और जो खड़े मसाले हैं वो भी डाल दूँगी पियास के साथ में बिसमिल्ला रह्माले रहीम यह देखिए प्यास को हलका ब्राउन करेंगे दालूंगी जीरा यह बीच में डालना है इसको हलका ब्राउन करेंगे जादा जलाएंगे नहीं जब तक मेरा प्यास ब्राउन हो रहा है मैंने यह चावल को वाश कर ली हूं तीन पानी से और इसको भीगा के हम लोग 5-10 मिनट छोड़ देंगे तो यह बहुत अच्छे बनेंगे इसको अगर भीगा के रखोगे तो चुट्टे चुट्टे यह मेरा प्यास ब्राउन हो चुका है अभी मैं इसमें डालूंगी टामाटर तामाटर डालूंगी मैं और इसमें मैं निकाल के रखी थी नमाक आप अपने टेस्ट केस आप से दानना और थोड़ा कैमरा हिल रहा है प्लीज एक्जिस्ट कर लेना एक हाथ से नहीं जमता है और याद रख लसून का पेस्ट अभी हम लोग इसको अच्छे से बून लेंगे अब मैं इसको ऐसे दो से तीर मिनट बून के फिर इसमें गोश डालूंगी जो मैंने यह दो के रखी थी और गोश को भी अच्छे से इसमें मिला लेंगे मसाले में आदा कप पानी दालूंगी और इसको हम लोग दो से तीन सीटी इसकी ले लेंगे बस इतना ही पानी दालना है जादा नहीं दालना है तो सीटी ले ले लेते हैं अभी इसका धकन लगा देंगे अभी हम लोग दो से तीन सीटी लेंगे फिर इसको खोल के चेक करेंगे कि हमा हमारा यह चार सीटी में हो गया है अभी मैं इसमें दाल दूँगी चावल को कि यह मैं चावल सारा दाल दूँगी इसमें और इसमें मैं यह वटाना रखी थी यह मतर भी दाल देंगे हम लोग अज़िए मैंने छे हरी मिर्ची ली हूँ यह हक्की हरी मिर्ची यह इसमें दाल देंगे तो अभी मैं इसको पानि दाल के फिर सीटी लगाऊँ भी वापिस से इसने दो सीटी लूँगी एक हम लोग इसको तक के इसकी सीटी ले लेंगे तो दो सीटी ही लेना उसे ज्यादा सीटी नहीं लेना और पानी मेडियम साइज के छोटे गलास जो होते है उससे ही दो दालना है तो हमारा ये यकनी प्लाव रेडी हो जाएगा तो अभी मैं इसको धकन लगा के दो सीटी ले प्लाव रेडी है खाने के लिए अगर आप लोगों को मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी तो लाइक शेर कमेंट जरूर करना और सब्सक्राइब करना मत भूलना तो चलो मिलते हैं नेक्स रेसिपी के साथ में अल्ला आफिस दुआ में याद रखना बाई